श्री संत आसाराम बापू पिछले चौदह वर्षों से सलाखों के पीछे जेल में बंद है, जिन्हें जमानत मिले और उनकी रिहाई हो, इसके लिए राष्ट्रीय समर्पण पार्टी की ओर से एक दिवसीय सांकेतिक धरना आंदोलन की शुरुआत सावनेर तहसील कार्यालय के बाहर एक दिवसीय धरना देकर की गई।
तथा संत आसाराम बापू की रिहाई हेतु समूचे देश में आंदोलन चलाए जाने की जानकारी राष्ट्रीय समर्पण पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशिकांत सिंह ठाकुर ने इस अवसर पर कही। इस अवसर पर बोलते हुए शशिकांत सिंह ठाकुर ने कहा कि आतंकवादी, बलात्कारी, भ्रष्टाचारियों को पेरोल और जमानत मिल रही है, लेकिन हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार में अपना जीवन और सर्वस्व अर्पण करने वाले संत आसाराम बापू को जबरन जेल में कैद करके रखा गया है। उनके परिजनों के अंतिम संस्कार जैसे महत्वपूर्ण समय पर भी उन्हें पेरोल नहीं मिलती। इससे यह जरूर साबित होता है कि देश संविधान और देश की न्यायपालिका से नहीं, किसी दबाव तंत्र में कार्य कर रही है। तभी तो संत आसाराम द्वारा जारी हिंदू धर्मों को जागृत करना, धर्मांतरण का विरोध करना आदि करने से संत आसाराम बापू को विदेशी ताकतें और मशीनरियों के दबाव में झूठे प्रकरण, झूठी गवाहों का षड्यंत्र बनाकर पिचासी वर्षीय संत को पिछले चौदह सालों से जेल में जबरन बंद करके रखा गया है, जिसका राष्ट्र समर्पण पार्टी पुरजोर विरोध दर्ज करते हुए संत आसाराम बापू की तत्काल रिहाई हेतु समूचे देश भर में अन्याय अत्याचार के खिलाफ और देश का संविधान बचाने हेतु संघर्ष का आगाज राष्ट्रीय समर्पण पार्टी सावनेर के इस धरना आंदोलन से कर रही है। आसाराम बापू रिहाई हेतु आंदोलन की शुरुआत राष्ट्रीय समर्पण पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशिकांत सिंह ठाकुर के मार्गदर्शन में जिला अध्यक्ष सोनू बरैया के नेतृत्व में 12 जनवरी 2023 को दोपहर 12 बजे से सावनेर तहसील कार्यालय के सामने एक दिवसीय सांकेतिक आंदोलन कर सैकड़ों धर्म प्रेमी और संत आसाराम बापू के अनुयायियों की उपस्थिति में माननीय उप विभागीय अधिकारी के मार्फत मुख्यमंत्री और गृह मंत्री, महाराष्ट्र शासन, केंद्रीय गृह मंत्री आदि को ज्ञापन सौंपकर संत आसाराम बापू की शीघ्र रिहाई करने की मांग की। इस अवसर पर राष्ट्र समर्पण पार्टी के nagpur जिला अध्यक्ष सोनू बरैया, संदीप पवार, महेंद्र जनबंधु, विजय हिवाले आदि सहित असंख्य धर्म प्रेमी महिलाएं, पुरुष और युवक प्रमुखता से उपस्थित थे।
जय। यह आंदोलन श्री संत आसाराम बापू जी की रिहाई करने के लिए, जो श्री संत आसाराम बापू पर षड्यंत्र करके विदेशी शक्तियों द्वारा जो केस झूठी लगाई गई है, जो आसाराम बापू जी को फंसाया गया है, हिंदू संस्कृति हिंद खराब करने की कोशिश की गई है, हिंदू के विश्वास को ठेस पहुंचाने की कोशिश की गई है, यह आंदोलन संत आसाराम बापू को न्याय दिलाने के लिए है, क्योंकि corona काल में संत आसाराम बापू को एक घंटे के लिए पैरोल तक नहीं दी गई। यह न्यायपालिका पर सवाल है और जो धर्म अपने आप को धर्मवादी बोलते हैं उन पर भी सवाल है।
INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।